किसी भी समाज या राष्ट्र को सुदृढ़, समुन्नत बनाने के लिए देश के नागरिकों का चरित्रवान एवं प्रतिभावान होना आवश्यक है। नागरिकों को सुसंस्कृत, शालीन, कर्तव्यनिष्ठ बनाने का कार्य परिवार संस्था की धुरी सुविकसित, सुशिक्षित नारी ही कर सकती है। पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी। पुस्तक का नाम नारी उत्थान युग की महती आवश्यकता। बीते समय में नारी पर प्रतिबंध क्यों लगे? इस प्रश्न के दो उत्तर हो सकते हैं। पहला यह कि अपने समाज का पुरुष वर्ग इतना चरित्र भ्रष्ट है कि उसके आगे मुँह खोलकर रहना खतरे से खाली नहीं। दूसरा यह कि नारी थोड़ी भी विश्वसनीय नहीं है। वह पर्दे के जंजीरों में जकड़े बिना चरित्रनिष्ठ नहीं रह सकती। शिशु विज्ञान के जानने वाले सदा से यही कहते हैं कि बच्चों के व्यक्तित्व का विकास प्रधान तथा घर की पाठशाला में ही होता है। इससे बढ़कर महत्वपूर्ण और कोई शिक्षण संस्था हो ही नहीं सकती। यदि हमें अपने देश और समाज को सुदृढ़, समुन्नत बनाना हो और हमें अपने देशवासियों को चरित्रवान और प्रतिभावान देखना हो तो व्यक्ति और समाज को सबसे अधिक प्रभावित करने वाली परिवार संस्था को सद्गुणों और श्रेष्ठ संस्कारों से सजाना, संवारना होगा और उसके वातावरण में से स्वार्थ भरी खींचतान दूर कर उनके प्रति प्रेम पैदा करना होगा। अगर यह सच्चाई या तथ्य हमारी समझ में आ जाए तो फिर यह स्वीकार करना कठिन ना होगा कि यह कार्य जैसा होना चाहिए वैसा तो केवल नारी ही कर सकती है। परिवार का वातावरण नारी रूपी पुष्प से ही महकता रहता है। पुस्तक के कुछ प्रश्न। जो ढर्रा चल रहा है उसे बदला क्यों जाए? जो कुछ हो रहा है उसमें पुरुष को अपना लाभ दिखाई देता है और नारी अभ्यस्त हो चुकी है। ऐसी हालत में बेकार छेड़छाड़ क्यों की जाए? क्या अब भी वह परिवार है जो नर रतन, महामानव, देव पुरुष उत्पन्न करके दिखा सके? नारी को पर्दा किस लिए करना चाहिए? आज नारी बुरी तरह टूट गई है और उसके फलस्वरूप परिवार संस्था भी टूट रही है। फिर वह कैसे संभव हो सकता है कि उसके आश्रम में रहने वाले स्वर्गीय सुख शांति का रस चख सकें?
जब सांचा ही बिगड़ गया है तो उसमें ढल कर निकलने वाले देव मानवों का दर्शन कैसे हो? नारी को सताने से नर को क्या लाभ मिला? उसे असहाय बनाकर किसने क्या पाया? घर परिवार के लोगों की इससे क्या सुविधा बढ़ी? पति को उससे क्या सहयोग मिला? बच्चे क्या सुरक्षा पा सके? देश की अर्थव्यवस्था और सामाजिक प्रगति में पिछड़ी नारी ने क्या योगदान दिया? स्वयं नारी जीवन का क्या आनंद पा सकी? इन सभी प्रश्नों का उत्तर लेकर आपके समक्ष प्रस्तुत है एक लघु पुस्तक, जिसमें नारी के पिछड़ेपन तथा उससे होने वाली दुर्गति की चर्चा कर इस स्थिति से नारी को जल्द से जल्द उबारने का आह्वान किया गया है। पुस्तक के कुछ अंश। विचारशीलों का कर्तव्य है कि वे नारी का स्तर गिरने के कारण हो रही भौतिक और आत्मिक हानि पर विचार करें, उसकी भयंकरता को समझें और उसे दूर करने की प्रभावशाली योजना बनाएँ। नारी के शारीरिक स्वास्थ्य, मस्तिष्क विकास और व्यवहार में अनुभव बढ़ाने के लिए पर्दा जैसी निरर्थक बीमारी को जितना जल्दी हो दूर कर दिया जाना चाहिए। स्व अभिमान के साथ रहना मनुष्य का स्वभाव है, उसे सुरक्षित ही रखा जाना चाहिए। नारी होना ऐसा अपराध नहीं है जिसके कारण उसके स्व अभिमान को ताक पर रख दिया जाए और उसके साथ मनमाना भौड़ा व्यवहार किया जाए। नारी ही परोक्ष रूप से पूरे समाज पर छाई रहती है। उसे जिस भी स्थिति में रखा जाएगा, पूरा समाज निश्चित रूप से उसी स्थिति में दिखाई देगा। संपन्नता के बिना काम चल सकता है, पर सज्जनता के बिना तो केवल दुर्गति ही हाथ रह जाती है। आवश्यकता आज भी वैसी ही है। प्रत्येक भावनाशील नर नारी का सहयोग इस पूर्ण प्रयोजन के लिए मिलना ही चाहिए और इसमें एक क्षण का भी विलंब नहीं होना चाहिए।